hello friends, मैं Devendra arya और आज का हमारा वीडियो बेस्ड है English class 12th की। ठीक है, जैसा कि आपको पता है class 11th की जो English का पैटर्न है इस साल एमपी बोर्ड में चेंज हो चुका है और एमपी बोर्ड में भी जो है एनसीईआरटी की English आ चुकी है class 11th के लिए। यानी कि कुल मिला के पिछले साल और इस साल करके नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की है ना, चारों क्लासेस की English चेंज हो चुकी है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर class 11th की। class 11th में दो English आपकी रहेगी। पहली हो गई हॉर्नबिल जो टेक्स्ट बुक है English के लिए कोर कोर्स है, और दूसरी हो गई स्नैपशॉट्स। ठीक है, सप्लीमेंट्री रीडर है English class 11th के लिए। ठीक है, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं आज से हॉर्नबिल के जो है लेसन्स के hindi explanation। ठीक है, हमारे चैनल के माध्यम से आपको क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक चारों क्लासेस की English के hindi explanation मिलेंगे, है ना। टाइम टू टाइम आपकी क्लासेस चलेगी, है ना। यूट्यूब के माध्यम से ऑनलाइन आप जो है यहाँ पर स्टडी कर पाएंगे। तो आप यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको बहुत ही यूज़फुल रहेगा ये चैनल, क्योंकि इसके माध्यम से आपको सारे वीडियो आसानी से प्रोवाइड हो सकेंगे। बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि सारे वीडियो जो है टाइम पर मिल जाए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हॉर्नबिल का पहला जो लेसन है। अब पहला लेसन क्या है देख लेते हैं, the portrait of a lady. ठीक है, पहला जो लेसन है उस लेसन का, उस चैप्टर का नाम है class 11th का the portrait of a lady. Portrait का अर्थ होता है चित्र, है ना, और लेडी यानी महिला। तो एक महिला का जो चित्र है, यानी कि यहाँ पर पोर्ट्रेट से संबंधित किसी चित्र के बारे में बात ना होते हुए उनके चरित्र के बारे में बात यहाँ पर होगी इस लेसन में। इस लेसन के जो लेखक है वो बड़े ही अच्छे लेखक है, खुशवंत सिंह। ठीक है, खुशवंत सिंह के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, अबाउट the author देख लेते हैं कि ऑथर जो है Khushwant Singh was born in a Sikh family. Khushwant Singh जो है वो सिख परिवार में पैदा हुए थे इन पंजाब। कहाँ पर? पंजाब में। His father sir Sobha Singh was a prominent builder in Lutyens Delhi. उनके जो पिताजी थे शोभा सिंह, वो भूतपूर्व बिल्डर थे। कहाँ पर थे? दिल्ली में। और लुटेंस दिल्ली क्यों लिखा गया है? क्योंकि जो अंग्रेजों के ज़माने में लुटेंस नाम के एक आर्किटेक्चर थे, उन्होंने दिल्ली को जो है आर्किटेक्ट किया था। दिल्ली को जो है स्ट्रक्चर उन्हीं के द्वारा बनाई गई थी, लुटेंस के द्वारा, इसलिए उनको कहा जाता है लुटेंस दिल्ली, यानी लुटेन की दिल्ली। ठीक है, he was educated at modern school Delhi government college. वो कहाँ पर पढ़े थे? मॉडर्न स्कूल दिल्ली में, गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़े थे लाहौर में, सेंट स्टीफेंस कॉलेज, ठीक है, दिल्ली में पढ़े थे सेंट स्टीफन कॉलेज में भी, एंड किंग्स कॉलेज लंदन, और लंदन में पढ़े थे किंग्स कॉलेज में। ठीक है, ये खुशवंत सिंह थे। अब खुशवंत सिंह जो लेखक है इस पार्ट के, इस चैप्टर के, उन्होंने क्या किया है कि जो portrait of a lady में अपनी जो दादी माँ है, ठीक है, सभी अपनी दादी माँ से बहुत प्यार करते हैं और दादी माँ भी सभी को बहुत प्यार करती है, अपने सभी, है ना, पोते पोतियों को बहुत प्यार से रखती है। तो एक जो है पोते और दादी के बीच में जो प्रेम का बंधन है, ठीक है, उस बंधन के बारे में यहाँ पर खुशवंत सिंह ने इस चैप्टर में हमको समझाया है कि वो अपनी दादी माँ से बेइंतहा प्यार करते थे और दादी माँ भी उनको बहुत प्यार करती थी। तो दादी माँ के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, दादी माँ के चरित्र में, दादी माँ के स्वभाव में क्या क्या अनोखी चीज़ें वो देखते थे बचपन से लेकर बड़े हुए तब तक, जब तक उनकी दादी माँ की मृत्यु होती है तब तक की सारी बातें वो इस पार्ट में हमको बताने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, बड़ा मजा आएगा। ठीक है, आपको ये लेसन पढ़ते पढ़ते समझते समझते अपनी दादी का चित्र आपके माइंड में जरूर आएगा। ठीक है, यदि आपकी दादी का चित्र आपके माइंड में आता है तो आप भी आपकी दादी से बेइंतहा प्यार करते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। चलिए, क्या होता है, my grand mother, यहाँ पर खुशवंत सिंह बोलते हैं कि मेरी दादी माँ लाइक एवरीबडीज ग्रैंड मदर, सभी की दादी माँ की तरह, वाज एन ओल्ड वुमन, एक बूढ़ी महिला थी। ठीक है, सभी की दादी बूढ़ी महिला होती है क्योंकि दादी बनते बनते बूढ़ी हो ही जाती है वो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. उनको मैं पिछले 20 सालों से जानता था और पिछले 20 सालों से मैं ऐसा ही बूढ़ा और रिंकल्ड देखता आ रहा था। बूढ़ा और रिंकल्ड, अब बूढ़े का तो आपको पता होगा रिंकल्ड यानी क्या होता है भैया, रिंकल्ड यानी कि जिनके चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ पड़ जाती है, यानी ऐसे झुर्रियों वाले ही देखता मैं आ रहा था, है ना। तो देखिए उनकी दादी माँ कुछ इस प्रकार से दिखती थी। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband. लोग कहते हैं कि वो एक समय जवान भी थी और सुंदर भी थी और उनके एक पति भी थे। But that was hard to believe, लेकिन ऐसा विश्वास करने में, ऐसा मानने में मुझे बहुत दिक्कत हो रही थी, है ना। यानी कि मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था कि ये महिला कभी जवान और खूबसूरत रही होगी। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे दादाजी का जो चित्र है वो लटका हुआ था, कहाँ पे लटका हुआ था, कहाँ पे टंगा हुआ था, mantelpiece in the drawing room. Mantelpiece का अर्थ होता है जो अंगीठी होती है घरों में, जो आग जलाने की है ना, सर्दियों में ठंड से बचने के लिए आग जलाई जाती है, उस अंगीठी के ऊपर का जो हिस्सा होता है उस मेंटल पीस कहा जाता है। और उसके दादाजी के चित्र को जिस प्रकार से है ना ऐसी टंगी हुई थी। ठीक है, ये आग जलाने वाली जो हो गई मेंटल पीस और इसके ऊपर उसके दादाजी की तस्वीर ऐसी टंगी हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। He wore a big turban and loose fitting clothes. उन, उसके दा, उनके दादाजी ने जो है खुशवंत सिंह के क्या पहने हुई थी, एक पगड़ी पहनी हुई थी बहुत बड़ी और ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे। His long white beard covered the best part of his chest and he looked at least a hundred years old. उनकी बड़ी बड़ी दाढ़ी है ना, जो दाढ़ी के बाल थे वो उनकी छाती तक आते थे और वो ऐसे लग रहे थे जैसे सौ साल के व्यक्ति हो। ठीक है, कैसे लग रहे थे, बिल्कुल इस तरह से, मतलब उनकी बड़ी बड़ी दाढ़ी थी और ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे, टर्बन यानी पगड़ी पहनी हुई थी और वो सौ साल के लग रहे थे बिल्कुल। He did not look the sort of person who would have a wife or children. वो इस प्रकार के व्यक्ति नहीं लग रहे थे जिनकी कोई बीवी या बच्चे होंगे। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. वो सिर्फ ऐसे लग रहे थे जैसे उनके सिर्फ पोते पोती ही होंगे, यानी वो बच्चों के पिता नहीं लग रहे थे, वो पोते पोती के दादा ही लग रहे थे, यानी कि बहुत ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे। तो यहाँ पर लेखक हमें जो एंटरटेन कर रहा है। As for my grandmother being young and pretty, और जैसा कि ऊपर बताया गया कि मेरी दादी माँ भी जो है जवान और सुंदर रही होगी, the thought was almost revolting. ये जो विचार था है ना, ये मुझे बिल्कुल रिवोल्टिंग लग रहा था। रिवोल्टिंग का अर्थ होता है बहुत ही हास्यास्पद लग रहा था, बहुत ही मतलब, उम, समझ लो, अ, कि जिसको मैं नकार रहा था, मैं भरोसा नहीं कर पा रहा था, मुझे बहुत ही घृणित घिनौना लग रहा था कि नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, है ना। She often told us of the games she used to play as a child. वो अक्सर हमसे उन खेल के बारे में बात किया करती थी जो वो बचपन में खेला करती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part and we treated it like the fables of the prophet she used to tell us. और उनकी सारी बातें, मेरी दादी की सारी बातें मुझे एब्जर्ड लग रही थी। एब्जर्ड यानी संदेशप्रद लग रही थी, अनडिग्निफाइड यानी कि जिनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता, है ना, बहुत ही तुच्छी या समझ लिया जाए कि महत्वहीन बातें लग रही थी कि वो भी कभी बचपन में खेल खेलती थी, कभी वो भी बच्ची रही होगी, ऐसा हम नहीं मान सकते थे। We treated it like the fables. Fables का अर्थ होता है कि दंत कथाएं, जो हम काल्पनिक कथाएं होती है ना, जो भगवान वगैरह की परियों की कहानी, ऐसी कहानियों की जो प्रोफेट्स, प्रोफेट्स यानी भगवान पैगंबर वगैरह की कहानियों की तरह हम उनको सुनते थे। यानी हम दादी माँ की जो बातें हैं उनके ऊपर बहुत कम भरोसा करते थे कि दादी माँ कभी जो है जवान रही होगी, कभी खूबसूरत रही होगी। इन बातों के ऊपर लेखक को भरोसा नहीं हो रहा है क्योंकि लेखक पिछले 20 सालों से उसकी दादी को बिल्कुल बूढ़ा ही देखता आ रहा था। ठीक है, इस प्रकार से बूढ़ी वृद्ध उसकी दादी थी और उसको भरोसा नहीं होता था कि उसकी दादी कभी जवान रही होगी। उसके दादा के ऊपर भरोसा नहीं हो रहा था कि वो कभी बच्चों के पिता रहे होंगे, वो तो ऐसे लग रहा था जैसे पोते पोतियों के दादाजी ही हमेशा से लगते आ रहे होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, She had always been short and fat and slightly bent. वो हमेशा से ही छोटी, मोटी और थोड़ी झुकी हुई लग रही थी, है ना। Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. उसके चेहरे के ऊपर जो रिंकल्स थे, जो झुर्रियाँ थी, वो बिल्कुल क्रिस क्रॉस, क्रिस क्रॉस का अर्थ होता है एक्स की जो क्रॉस का निशान होता है ना, ऐसे, मतलब कहाँ से कहाँ कोई झुर्री है ना आपस में मिली हुई थी, मतलब झुर्रियाँ ही झुर्रियाँ उसके चेहरे के ऊपर थी। No, we were certain she had always been as we had known her. और हम बिल्कुल निश्चिंत थे कि वो हमेशा से ही ऐसी की ऐसी थी जितने समय से हम उसको जानते थे, वो बिल्कुल ऐसी झुर्रियों वाले चेहरे की हमने उसको देखा था। कभी हमारी दादी को हमने जवान नहीं देखा था, हमेशा हमने दादी को बूढ़ा ही देखा था।
ओल्ड बिल्कुल बूढ़ी, सो टेरिबली ओल्ड बहुत बुरी तरह से बूढ़ी, that she could not have grown older, इतनी बूढ़ी कि वो इससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। And had stayed at the same age for twenty years, और वो पिछले बीस सालों से इसी स्टेज में, इसी जो है सम, हुलिये में, समझ लिया जाए कि इसी हुलिये में हमको लग रही थी पिछले बीस सालों से। She could never have been pretty, वो कभी भी सुंदर नहीं रही होगी, but she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा ही सुंदर थी। यानी ये बात को समझिए कि लेखक को भरोसा नहीं हो रहा था कि वो कभी जवान और खूबसूरत रही होगी उसकी दादी माँ, लेकिन वो जो है अभी अब इस पोते को, हमारे लेखक को बहुत सुंदर लग रही थी, क्योंकि वो दादी माँ से बहुत प्यार करता था, तो वो उसे बहुत सुंदर लग रही थी। She hobbled about the house in spotless white with one hand resting on her waist to balance her stool and the other telling the beats of her rosary. She hobbled, hobbled का अर्थ होता है लड़खड़ा के चलना, यानी जैसे हमारे जो है दादा दादी नाना नानी चलते हैं ना, तो जो बूढ़े हो जाते हैं कैसे चलते हैं, उनका एक पैर का बैलेंस बनाते हैं फिर दूसरे पैर को उठाते इस प्रकार से। तो वो होबल्ड कर रही थी, लड़खड़ा कर पूरे घर में चल रही थी। स्पॉटलेस, स्पॉटलेस यानी कि बिना दाग धब्बों के व्हाइट कपड़े पहने हुए थे, और one hand resting on her waist, उसका एक हाथ जो है वो हमेशा कमर पर रहता था, टू बैलेंस हर स्टूप, अपने कदमों को बैलेंस करने के लिए वो एक हाथ कमर पर लगा के रखती थी। And the other telling the beats of her rosary, और जो दूसरा हाथ था वो दूसरा हाथ कहाँ पर रहता था, हमेशा मनके की माला, जो उसकी जप माला रहती थी ना, जो माला जपते हैं बूढ़े लोग है ना, तो एक हाथ उसका हमेशा कमर पे रहता था अपने आप को बैलेंस करने के लिए, दूसरा हाथ हमेशा उसके मनके की माला के ऊपर रहता था। ठीक है, हर सिल्वर लॉक्स, ध्यान से देखिएगा इस लाइन को, her silver locks were scattered untidily over her pale puckered face. उसके जो सिल्वर लॉक्स, सिल्वर लॉक्स का अर्थ होता है जो उसकी जो लटे थी ना सफेद बालों की, यहाँ पर लेखक ने उसको सिल्वर लॉक्स कहा है, यानी सफेद लटे, were scattered untidily over her pale puckered face. वो कैसी रहती थी हमेशा, स्केटर्ड, स्केटर्ड यानी बिखरी हुई, अनटिडिडली यानी अस्त व्यस्त, यानी उलझे हुए बाल रहते थे हमेशा उसके सफेद लटे। कहाँ पर उलझी, कहाँ पर गिरी रहती थी, उसके पेल यानी निस्तेज और पकड़ यानी कि बहुत ही भयावह चेहरा। यहाँ पर वो चित्रण करता है कि उसका चेहरा कैसा था, झुर्रियों वाला, यानी इतना सुंदर नहीं था, तो उसके पेल यानी निस्तेज बूढ़े चेहरे के ऊपर हमेशा उसके सफेद बालों की लटें जो है पड़ी रहती थी अस्त व्यस्त। And her lips constantly moved in unaudible prayer, और उसके जो होंठ थे वो हमेशा हिलते रहते थे, कैसी ध्वनि में, अनऑडिएबल, अनऑडिएबल यानी कि जिसको हम सुन नहीं सकते थे, बहुत धीरे धीरे वो प्रेयर करती थी, प्रार्थना करती रहती थी ना, माला जपती रहती थी। यस she was beautiful, हाँ वो बहुत सुंदर थी। यानी यहाँ पर लेखक ने हमें सभी बताया कि कैसा उसका चेहरा था, निस्तेज, लेकिन वो उसकी दादी माँ को बहुत सुंदर मानता था, बहुत प्यार करता था। She was like the Winter landscape in the mountains, वो कैसी लगती थी कि माउंटेन यानी पहाड़ों के बीच में बर्फीले भूदृश्य की तरह थी, यानी सफेद भूदृश्य की तरह थी पहाड़ों के बीच में। An expanse of pure white serenity breathing peace and contentment, बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे सब जगह सफेद शांति है ना और संतोष फैला हुआ हो, ऐसी उसकी दादी माँ उसको लग रही थी। यानी हम कहा जाए कि पत्थरों के बीच में है ना बर्फ लग रही थी, सफ़ेद उसके कपड़े थे और वो उसकी दादी माँ को बहुत प्यार करता था। उसे देखकर उसे हमेशा ऐसा लगता था कि पहाड़ों के बीच में कोई भौगोलिक सुंदर सा दृश्य है जब भी वो अपनी दादी माँ को देखता था, है ना। तो इन जो है स्टेंजा वगैरह में हमने क्या देखा कि अपनी दादी माँ का चरित्र चित्रण खुशवंत सिंह ने कैसे किया है, अपनी दादी माँ को प्यार भी करता है और दादी माँ को जो है वो वास्तविकता भी बता रहा है कि बूढ़े व्यक्ति कैसे हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। My grandmother and I were good friends, है ना। अब बताया उन्होंने कि मैं और मेरी दादी माँ बहुत अच्छे दोस्त थे। My parents left me with her when they went to live in the city and we were constantly together. मेरे पिता और माता यानी उसके जो पेरेंट्स थे वो उसे छोड़कर शहर जा चुके थे, ठीक है, शहर में नौकरी वगैरह करते थे और दादी और वो दोनों साथ ही रहते थे, गांव में रहते थे। She used to wake up me, wake me up in the morning and get me ready for school. वो अक्सर मुझे है ना जल्दी उठाती थी सुबह और स्कूल के लिए तैयार करती थी। She said her morning prayer in a monotonous sing song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. वो जब भी मुझे नहलाती थी है ना, मुझे तैयार करती थी, मुझे कपड़े पहनाती थी, उस समय वो धीरे धीरे अपनी है ना धीमी आवाज़ में गीत गाती थी, भजन गाती थी, प्रेयर करती थी और इस उम्मीद से करती थी कि मैं भी दिल से उस चीज़ को सुनूं। आई लिसन्ड, मैं सुनता था, because I loved her voice, क्योंकि मैं उसकी आवाज़ से बहुत प्यार करता था, but never bothered to learn it, लेकिन कभी भी उस प्रार्थना को सीखने के लिए परेशान नहीं हुआ। Then she would fetch my wooden slate, इसके बाद वो मेरी लकड़ी की स्लेट, जिस, जिसको कहते हैं ना हम पट्टी पहाड़ा उस पर लिखते थे पट्टी के ऊपर, वो मेरी लकड़ी की स्लेट निकालती थी, which she had already washed and plastered with yellow chalk, जिसे वो हमेशा जो है साफ करके रखती थी, है ना, और पीले चौक से उसने उसके ऊपर जो है आसपास उसको सजाया हुआ था। A tiny earthen ink pot and a red pen, एक छोटा सा मिट्टी का इंक पॉट यानी स्याही रखने की शीशी, एंड ए रेड पेन और एक लाल का पेन, ये सारी चीजें वो मेरे लिए तैयार करके रखती थी। Tie them all in a bundle and hand it to me, उन्हें एक बंडल में बांधती थी और मुझे दे देती थी। After इतना करने के बाद after a breakfast of thick stale chapati, इसके बाद में किसका, मोटी, थिक यानी क्या होता है मोटी, और स्टेल यानी होता है बासी, ठीक है, वो मोटी और बासी जो रोटियां होती थी उनका मुझे ब्रेकफास्ट देती थी विथ ए लिटिल बटर, उसके ऊपर थोड़ा सा मक्खन लगाती थी एंड थोड़ी सी शुगर यानी शक्कर लगाती थी, स्प्रेड ऑन इट, उसके ऊपर शक्कर बिखेर देती थी। We went to school, इसके बाद हम कहाँ चले जाते थे, स्कूल चले जाते थे। तो यहाँ पर लेखक हमारा कह रहा है कि मेरी दादी माँ अक्सर मुझे तैयार करते समय जो है भजन वगैरह गाती थी, प्रेयर करती थी, और उसको उम्मीद थी कि मैं सुनूँ और मैं भी सीख जाऊँ, लेकिन मैं कभी सीखा नहीं। इसके बाद वो मुझे मेरे स्कूल की सामग्री जैसे पट्टी, स्याही और ये सब देती थी, और इसके बाद में वो मुझे थोड़ा सा नाश्ता देती थी जिसमें वो बासी मोटी रोटी देती थी, उसके ऊपर मक्खन लगा के शक्कर है ना डाल के मेरे को देती थी, और इसके बाद में हम दोनों ही साथ में स्कूल जाते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। She carried several stale chapati with her for the village dogs. और वो क्या करती थी, साथ में बहुत सारी चपाती जो रहती थी बासी वो अपने साथ रख लेती थी। क्यों रख लेती थी? गांव के कुत्तों के लिए। My grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. मेरी दादी माँ हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी। क्यों जाती थी? क्योंकि स्कूल जो है था वो मंदिर से बिल्कुल लगा हुआ था। The priest taught us the alphabet and the morning prayer. जो पुजारी होते थे वो हमें अल्फाबेट सिखाते थे और साथ में सुबह की प्रार्थना सिखाते थे। While the children sat in row on either side of the veranda singing the alphabet or the prayer in a chorus. सारे बच्चे बरामदे में दोनों साइड बैठ जाते थे और अल्फाबेट सीखते थे और साथ में कोरस में यानी समूह में प्रार्थना बोलते थे। My grandmother sat inside reading the scriptures. और मेरी दादी माँ भी जो है अंदर बैठ जाती थी मंदिर में और वो भी स्क्रिप्चर से यानी कि धार्मिक ग्रंथ पढ़ा करती थी। When we had both finished, जब हम दोनों ही अपना अपना काम कर चुके होते थे, we would walk back together, तो हम साथ साथ वापस आ जाते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door. और इस समय क्या होता था कि जो कुत्ते हुआ करते थे वो हमें कहाँ पे मिला करते थे, मंदिर के दरवाजे के पास मिला करते थे। They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. और वो हमें फॉलो करते थे घर तक, एक दूसरे के ऊपर गुर्राते हुए और एक दूसरे से लड़ते हुए। क्यों करते थे फॉलो? क्योंकि हम उनको चपाती फेंक कर खिलाया करते थे। ठीक है, तो ये रूटीन हुआ करता था लेखक और उसकी दादी माँ का कि दोनों साथ साथ जाते थे क्योंकि दादी माँ का मंदिर था और उसका स्कूल था। ठीक है, रास्ते में आते समय वो जो है कुत्तों को खाना खिलाया करते थे, ये उनकी आदत में शुमार था। आगे बढ़ते हैं, तो अभी हाल फिलहाल में इस video में जो है आपको इतना ही। अगले video में हम आगे बढ़ के आपको बताएंगे कि आखिर क्या होता है, है ना, दादी माँ और हमारे लेखक के बीच में जो है जो प्रेम का बंधन था वो किस प्रकार आगे बढ़ता है। I hope आपको ये पूरा लेसन समझ में आया होगा। यदि आपको लेसन अच्छा लगा है, चैप्टर आपको समझ में आया है, तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों को इसका लाभ मिल सके। ठीक है, मिलते हैं अगले video में।
इस चैप्टर में आगे आपको बताएंगे आगे क्या होता है। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ और देखते रहिएगा हमारा यूट्यूब चैनल, ठीक है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।